यहां इस प्रेस कॉंफिरेंस में हमारे साथ कॉंग्रेस पार्टी, CPI, CPM, भाकपा माले, कॉंग्रेस पार्टी और RGD के सभी यहां नेता और प्रिंट इलेक्ट्रोनिक वीडिया के हमारे जितने साथी हैं सभी लोगों का स्वागत है सबसे पहले मैं बड़ा विनमता से हाथ जोड करके, नत्ममस तक हो करके बिहार की जनता को धनिवाद देना चाहूंगे और आप सब लोग जानते हैं कि चुनाओं का फैसला आया है जनता ने अपना फैसला सुनाया है और चुनाओं आयोग ने अपना नतीजा सुनाया जनता का फैसला महागरबंधन के पक्ष में है चुनाओं आयोक का नतीजा इंडिये के पक्ष में है आप सब लोग ये समझ सकते हैं कि जनता का जो जनादेश है और जो नतीजा इलेक्शन कमिशन का है नतीजे और फैसले का बड़ा अंतर है फैसला हमारे पक्ष में और नतीजा उनके पक्ष में यह कोई बिहार में पहली ऐसी कोई घटा नहीं है 2015 में महागरबंधन जब बना था तो वोट जो है जनादेश जो है वो महागडबंधन के पक्ष में था लेकिन चोर दर्वाजे से बीजेपी सरकार में आई जो कि बीजेपी के चनता का जो आदेश था कि बीजेपी को विपक्ष में रहना लेकिन बीजेपी की सरकार रही कहा जाता है डबल इंजन की सरकार लेकिन पूरे चुनाओं में हम लोगों ने जो सही मुद्दा था जो चनता का मुद्दा था चाहे सरकारी नौकरी रोजगार के सवाल पे गरीबी भुकमरी पलाइन मलदूर किसान सिक्षा चिकित्सा या आप कह सकते नियुज़ित सिक्षकों कोई जो समान काम समान वेतन या सुएम साह समू के मानदे की बात रही हो नौकरी की बात रही हो उसको लेकर के हम लोग बनाया और मुझे खुशी है कि जनता ने हम लोगों का साथ दिया और समुद्दे पे चप्चा हूँ और मैं अभी भी कहना चाहता हूं कि देश का विहार का ही नहीं बल्कि देश का युवा मजदूर किसान स्वैप शाय समू जीविका दीदी हो आंगनबारी हो आशावरकर हो विकास मितर हो निज़त सिक्छक हो जो हमारे श्रमवीर रहे हो आज सब लोगों में आक्रोश है आक्रोश इस बात का धन बल चल एक तरफ देश के प्रधान मंत्री बहुत ही शक्तिशाली प्रधान मंत्री और एक विहार के मुख मंत्री तमाम पूंजी पती एक तरफ रहे जोर भाग गुना सब कुछ करने के बावजूद भी इस 31 साल के नौजवान को रोकने में नाकाम रहे तब जा करके जो बीजेपी का जो प्रकोष्ट है आप प्रकोष्ट भाली भाती समझ सकते हैं कि बीजेपी का प्रकोष्ट कौन है बीजेपी के प्रकोष्टे जोर भाग गुना सब कुछ किया फिर भी राष्टी जन्ता दल को सिंगल लार्जस्ट पार्टी होने से रोक नहीं पाई और महागडबंधन के सबी सात्यों एक जुट होकर के हम लोगों ने मुद्धे की चुनाओं पर हम लोग चुनाओं लड़ने का काम किया और आप जानते हैं कि ये मुद्धा कुछ लोगों ने असमर्टा जताई की नौकरी नहीं दी जा सकती जो की डबल इंजन का चेहरा है जो लोग बड़े बड़े दावे करते थे कि चेहरे का कमाल है कि राश्ची जनता दल को हमने कहां से कहां पहुचा दिया आज देखिए उनका चेहरा तीसरी नंबर पर चलेगे तीसरी नंबर पर नितीश कुमार जी साफ तौर पर ये समझ ले भाजपा के लोग साफ तौर पर ये समझ ले ये जो जनादेश है ये बड़लाव का चनादेश है अगर थोरी सी भी अंतरात्मा नेतिक्ता नितीश कुमार जी में पची होगी तो ये जो कुर्सी पर बैठने का जो शौक है जोर तोर भाग गुना करके जो बैठने का शौक है कही न कहीं से उनको जनता के इस फैसले का सम्मान करते वे कुर्सी से हट जाना चाहिए और कुछ लोग भले ही कुर्सी पर बैठे लेकिन महागेट बंदर और हम लोग जनता के दिलों में बैठे हुए जनता पिहार की जनता हम लोगों के साथ है और बड़ा आशर की बात है अभी तो हम लोग धन्यवाद यात्रा भी निकालेंगे क्योंकि हमारा पश्ट मानना है कि हम जीते हैं हम हारे नहीं है हम जीते हैं पहली बार देश के किसी विपक्ष ने एक अजेंडा सेट किया और ये जो नतीजा आया है ये हमारे पक्ष में फैसला है और नतीजा जो उनके पक्ष है लेकिन क्या ये सवाल खरा होता है कि देश के खास्तोर पर बेरुजगारी जहां बिहार में 46.6 फीस दी है जहां मुख्य मंत्रिय समर्टता जताते हैं कि नौकरी नहीं दे सकते तो क्या बिहार का जनता रोजगार नहीं चाहता बिहार का जनता सरकारी नौकरी नहीं चाहता ये सवाल खरा करता है और हम लोग तो धन्यवाद यात्रा में भी जल्दी ही जाएंगे लेकिन सरकार में उनसे हम कहना चाहते हैं कि चार दिन की ही चांदनी है लेकिन अगर उनीस लाग रोजगा समान काम वेतन निवज़त सिक्षकों को स्वेम साय समू को अगर मांदेव सिक्षा चिकित्सा अगर नहीं सुधरी जनवरी तक के महिने पर तो हम महागरबंधन के लोग बड़ा आंद करने का काम करें हैं दूसरा पहलू कुछ लोग बड़ा कहें कि हार गये तो लोग रो रहने हैं हम लोग रोने वाले लोग नहीं हैं हम लोग संघर्ष करने वाले लोग हैं जनता के बीच रहने वाले लोग हैं सबको साथ लेकर के चलते हैं जहां भी रहेंगे जनता की अव सवाज को बुलंदी से उठाते नहीं लेकिन आप सब लोग देखिएगा कि कि आखिर कहां चोर तो और भाग गुणा हुए तो कुछ सवाल है हम आपको कउंटिंग आफ पूस्टिल बालेट पेपर कि प्रक्रिया बता दे काउंटिंग पूस्टिल बैलेट में एक दिन पहले ही राष्टी जन्तदल के पेज से एक विडियो जो है एक जारी किया गया था स्थीक चुनाओं से पहले उस विडियो में साफ तोर पे दिखाया था कि राथ के अंधेरे में पोर प्रियंत हो गारी निकली युख पोछटल बैलेट के बस लीट की हिसे प्रायओ क्या प्रिया सीफिकेटि निः। कि चुदा में राट में कोई भी परफ़ोटेशन च Caesar के वोट बकसे कोई इदर सुथर ले जाया जा सकता है निसी ले जाए इनी के लॉस की बात करें, Election Commission का की क्या प्रोसीजर होना चाहिए? Counting of Postal Ballots Papers 15.15.4 इनका पॉइंट है, उनी का, Election Commission का, As per the requirement of Rule 54A of CE Rules 1961, The Postal Ballot shall be taken up for counting first at the Returning Officers' Table. मतला, Postal Ballot की गिंती जो है, उसकी प्रक्रिया पहले होनी चाहिए. साफत तौर पे इस पे लिखा है. और, under the Law Rule 54A of the Conduct of the Election Rules 1961, The Postal Ballot Papers are to be counted first. It is clarified further that it is not necessary to wait for the counting of Postal Ballots to be completed before counting of votes recorded in EVM starts. आपको जरूरी नहीं आप इक टिजार कर सेके. आपको प्रक्रिया जो है, सामांतरन शुरू कर देनी चाहिए. वोटो की, Postal Ballot की, वोटो की गिंती पहले ही शुरू कर देनी चाहिए. ये मेडा नहीं है. ये तो चुनाओ आयोक का है. आफ्टर अगाप अफ्टरी मिनिटे प्रम दा कमेंस्मेंट अफ काउंटिंग आफ पॉस्टल बैलोट पेपर, अफ्टिंग वोटो की जो प्रक्रिया है, वो चालू कर सकते हैं. आफ पॉस्टल बैलोट पेपर शालू कर सकते हैं. आफ पॉस्टल बैलोट पेपर शालू कर सकते हैं. और जरूरी नहीं है कि आप जो है पहले EVM कहीं करिये, आप पॉस्टल बैलोट पहले काउंट कीजा, उसके तीस मेंड बाद आप EVM की जिद्धी चालू कर सकते हैं. एक और है पंदरा पॉइंट, पेज नंबर 260 में जाके देखीगा, पॉस्टल पॉस्टल बाद पॉस्टल बाद रचेज़ टेते हैं, of all postal ballots in the presence of observer and the RO all the postal ballots rejected as invalid as well postal votes counted in favor of each and every candidate shall once again be verified and tallied the observer and the RO shall record the finding of re-verification and satisfy themselves before finalizing the result the entire proceedings should be videographed without compromising the secrecy of ballot and the video cassettes cd should be sealed in a separate envelope for future reference इसमें साफ तोर पे है कि आप चाहे पोस्टल जो इन्वालिड हो या वैलिड हो आपको observer और इन सब के सामने जो है विडियोग्राफी करा करके इसका cd वी जितना विडियोग्राफ्ट है कैसे इन सब को सील करके रखा जाए और यह सील का जो दिरेशन होता है यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है चिनाव नतीजे के 40 दिन तब इलेके इलेक्षिन कमिशन को यह अनुमती है कि वो पोस्टल बैलिट्स को जो है सील रख सकते हैं आप शिकायद जो होगा आपको साटिस्फाइ करना है यू हाव तू साटिस्फाइ ओल दी कैंडिडेट्स वेदर इफ आफ डाउट्स वेकाज यह एलेक्षिन कमिशन की डिटी है अब एक और इंट्रेस्टिंग डेटा आप लोगों को हम बताना चाहेंग जो कुल वोट मिला एक करोर संतावन लाग साट सो उठाईस मैं दोरादू एंडिए का जो कुल वोट है एक करोर संतावन लाग साट सो उठाईस जिसका प्रतिशत निकल के आता है ऐल ओल थीज़़ चुनाओं का 37.3 महागरबंधन को वोट जो मिले एक करोर 56,88,458 जो कुल प्रतिशत महागरबंधन का निकल के आता है वो 37.2 हमें मिले 37.2 और एंडियो को मिले 37.3 यादि एक पॉइंट का अंतर है 0.1 का अंतर है जो कि अगर वोट में अगर कनवर्ट करें तो ये 12,270 वोट का अंतर यादि एंडिये और महागरबंधन का खुल वोट का अंतर 12,270 का है अब बारा हजार में वो उनको पंदरा सीट लीडिंग पे है आगे है ये आश्यर की बात है कि बारा हजार में वो पंदरा सीटे जीदिये और याद किजेगा अद्बुद आकरा हम आपको और भी देंगे कि पोस्टल बैलेंस वोट को हम देता है जो सर्विस में है ज्यादातर सिच्छक लोग है जो कि एजुकेटेड है वो लोग है जो अप जागरुक लोग है जो जानते हैं कि वो पोस्टल से भी मद्दान कर सकते हैं और कई लोग ऐसे होंगे जो कई बार है पोस्टल से मद्दान किया घया होगा इंवलब में करते हैं बैलेट पे करते हैं याली जो ज़ागरुक बेकती है वह ये काम कर सकता है आप एक पॉस्टल को आप रिजेक्ट कर देते हैं है एक रिजेक्ट समझ में आता है समय पॉस्टल वॉट रद कर रहे हैं पांट पांट सो पोस्टल वोट रद कर रहे और रद हो रहे हैं तो ये चुनाओं के उमिध्वार का जिम्मेवारी तो नहीं है रद किस वज़े से किया गया और इतनी बड़ी संख्या में रद क्यूं हुआ जब हमारे कैंडिडेट्स ने जब मांगा रिटन में आरो से की लिखित में दीजिये कि आपने रद क्यूं किया आरो की जिम्मेदारी है कि वो कैंडिडेट्स को साटिस्फाय करें जो कि हमने आपको काईडलाइन में बताया और किस से पूछ करके इलेक्शन कमिशन ने गिल्ती जो है लास्ट में पोस्टल का किया और रद करने का काम किया पहले कि उने काउंटिंग कराईगे किसके दबाव में अगर जहां भी पोस्टल अगर बाद में काउंट हुए है तो हमारी मांग है क्योंकि 40 दिन तक सील्ड रहता है रिकॉडड होने चाहिए विडियोग्राफी लाइए वैलिड इन्वैलिड बैलिड पेपर्स को सामने रखिए और रिकाउंटिंग कराया जाए यह हमारे महागर बंधन लोगों कही मांग है उस पर रिकाउंटिंग कराया जाए हमारी जोहार हुई 17 वोट से 12 वोट से 50 वोट से 70 वोट से 100 वोट से 1500 वोट से लगबग 20 सीटों को हराया गया यह कौन जवाब देगा यह लोग बोलते रहे रोए रोए लेकि मेरा सवाल जाइज है चुनाती देता हूँ बिहार के मुक्ष मंत्री को जो चोड दर्वाजे से सत्ता हटियाना चाहते है सत्ता धारियों को कि पोस्टिंग पोल एक सवाल का जवाब दे कि पोस्टिंग जो हुआ है बैलिट का पोल जो हुआ है वो पहले होना चाहिए या बाद में होना चाहिए वो ही लोग बताए मेरा सवाल है अब बात में हुआ है तो किसकी गलती है बस इतना समाओ लीजा सिंपल आंसर हम जाना चाहता है कि आप जो गाइडलाइन से चुना हुआ योग का साफ तौर पे इस पे लिखा हुआ है इस पे साफ तौर पे लिखा है 15.15.4 काउंटिंग और पोस्टर बैलेट पेपल इस पे साफ तौर पे लिखा है बताएं अगर काउंटी कराने क्यों नहीं करा रहे हैं हम लोगों के कैंडिडेट डिमांड करते रहे गें लेकिन हमारी बात को सुना नहीं गया हमारी उमिद्वारों को सुना नहीं गया लास्ट ने कहीं जगा तो ऐसा हुआ रागोपूर का ही हम बता दे रागोपूर का हम अपना बता दे तीन बज़े तक प्रक्रिया पूरी कर ली गई रात के ग्यारा बज़े सेटिफिकेट में ग्यारा बज़े मेरा तो 36,000 का डिफरेंस था लेकिन जहां कम मार्जिन जहां हम जीत रहे थे वहां पोस्टल बारेक 900 संख्या में तो आप कराती क्यों भी है जब रदी करना है तो पोस्टल पे काउंटी मत कराईए अगर पोस्टल का अगर कोई वैली नहीं है रदी करना है तो आप वोट क्य कराते हैं कांति प्रख्याद एकरीमाटीं करें विखम पूरा दस्तावर सब दूद का पऩूद पाणी का पाणी हो जाएगा पता किसके दवाबें काम कर रहा है किसके शारे पर काम सकत्तों तो ये 日 कहीं जग्म सटाटे में देश करके छीनने का प्रयास किया गया अब आ मोबाइल ले जाने दिया जाता है तो सब पता चल जाता है ना किसी को प्रवेश्ट कियाज करने दिया जाता है हमको तो छोड़ी मीडिया की लोगों को भी प्रवेश्ट नहीं करने दिया जाता है और लोग कह रहे हैं कि सबूत अला है कहां से लाए सबूत तो वहीं साएगा ना जब आप इसकी रिकॉर्डिंग निकाल लिएगा CCTV की विडियोग्राफिक की वैलिट इन वैलिट जो क्यों निकाल कि दिखाऊ ना जनता को क्या जिनका रद किया गया वोट क्या तो आप वोटर मानते ही नहीं है अगर रद हुआ तो क्या प्रक्रिया है कि यू फुर से पुर्ण मत्दान करें चुनाओ आयू के लिए तो एक एक वोट का महत्व है ना लोग तंत्र में आप नो नो सब वोट पोस्टल बालत का रच कर दिशेगा एक क्वश्वेंची में और वो भी एजुकेटेट जागरुक वोटर्स का जो सर्विस में हैं उनके वोट के मान नहीं होगा तो भाई सवाल तो बनता है क्योंकि यह लोग तंत्र बचाने की लड़ाई है और लोग तंत्र कैसे बचे और एक मोट से हार भी होती है जीद भी होती है लेकिन आप देख रहे होंगे ना चेहरे का चमक कहा चला गया तीसरे नंबर पार अब तक सामने में आये फिर कॉरंटाइन हो गया फिर कॉरंटाइन हो गया अरे भाईया अंतर आत्मा जगाईये नेतिकता सिद्धांत नीती विचार सब धूमिल आपने कर लिया अब आपने तो खुद कहा सन्यास लेने की बात सन्यास लेने का काम कर रहे है तो कम से कम आखरी के च्छन दिनों में काली अपने मूँ पर मत पतवा करकी जाए काली अपने मूँ पर या जनता का हाई ले करके अपने राजितिक सफर का अंतर मद कीजे नितीजी अंतर आत्मा जगाईये इसलिए हम सब लोगों को लगा कि ये प्रेस कॉन्फियंस करना और मैं पुना बिहार को धन्यवाद दूंगा धन्यवाद यात्रा करूंगा भले इचाल कपट से कुर्सी पे ना बैठ पाई लेकि जो लोगों ने अपने दिलों में बैठाया है इसके लिए हम जरूर जन्ता को धन्यवाद देंगे और हमारा मानना है महागरबंधन की जीत हुई है डबल इंजन की हार हुई है जन्ता हमारे साथ है और कुछ किसी के दबाव में काम कर तो इसलिए ज्यादा कुछ ना किया कि अगर आप लोगों का कोई सवाल हो तो इसका जवाब देना चाहिए अगरबंधन पिहार में कि कोई कोई कोशिश करी की अगर और कोई सब्सक्राइब देखें हमने साफ तोर पर बोला ये मैंडेट जो है बदलाओ का मैंडेट है ये जनादेश जनता ने बदलाओ के लिए तो जो लोग बदलाओ के साथ है चीजों को समझेंगे तो जरूर वह Let our platform लेघा कि अमने तोस हुरsk टॉर थे बोला कि ये जशिनादेश जो है बदलाओ का है ये उनके उपर है कि वह जन ता के साथ इस फैसले के साथ रहते हैं हैं नहीं रहते है पहली बात महागरबंदन हम लोग मजबूती के साथ चुनाव लड़े हम लोग एक दूसरे के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं कौन क्या कहता है यह विशलेशन का समय नहीं है अभी जो बात है यह समय है कि हमको जो हराने का प्रयास किया जा रहा है जो हमने सिंपल सा सवाल पूछा है कि जो रद हुए है क्यूं हुए है प्रक्रिया उसकी शुरुवात की थी अंत में आपने यह क्यूं किया आपने रिट बग ऐसे 20 सीटे जो है हम लोगों को हराया गया है एक सवाल है कि 119 के आकड़ों तक आपने चुआ फिर 108 हो जाता है फिर 110 पे उसको घर किया जाता है यह तो अपने ही गाइड लाइन्स का जब हमने आरा का एक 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 जांपल दिया कि रात में आप बखसा लेके जा रहे हो आ रहे हो वह क्या उचित है क्या वह गाइड लाइन्स को वह चीजे फॉलो करती है वह तो एविडेंस वहा ना वह तो एविडेंस है वीडियो में आपका आईडी काड़ी भी दिख जाएगा बैलेट पर बखसे जो रखे हुए है स्टील के उसमें नंबर भी लिख दिया जाएगा गारी का नंबर भी मिल जाएगा तो इसमें हम तो इस पस्टूप से मान रहें कि हमको तो कम से कम 130 सीटे महागडबंधन को मिली है आपका बैलेट के लिख लौप गुटन या। आपके लिख प्रभी मिलीग दौप्टन खारी के लिख दौपटन झाल्क दौपर है I have been asking simple question to release to satisfy the candidates whatever their queries has that's it if they will not satisfy the candidates then we might go to the court a very good question we are saying that we have won 130 seats we are in the Bahamut we are talking about where are we going to get out the second thing silent voters silent voters invisible voters and silent voters who are talking about who are talking about silent voters we are talking about we are talking about but they are not silent voters why are we not are the Praddhan Mantri silent voters who are talking about the people who are very vocal they are silent and they are silent so Praddhan Mantri is going to speak when he is speaking he is silent this is not they are not the only invisible voters जो कि बीजेपी के प्रकोष्ट है। लेकिर हमारे आकड़े के हिसाब से जो कैंडिडेट वहां रहे हम तो 130 पर हम तो यह कहरें बिहार की जंता हमारे साथ है आप क्यों जोड़ गुना भाग करा करके आप सरकार हथी आना चाहते हैं पहली बात महिलाओं की जहां तक बात आएगी तो जब सरकारी नौकरी मिलता है तो इसमें महिलाई नहीं है है आप देखिएगा महेंगाई इतनी बढ़ गई तो क्या महिलाओं की किचन को एफेक्ट नहीं किया सिलिंडर का दाम क्या है घर का बिजली बिहार में सबसे महेंगा है क्यों महिलाओं को असर नहीं करता है यह महिलाओं को अगर पहले नुक्स इसकुमार जी के वज़ा से जो ब्लाक मार्केट बन गया है वही 200 रुपया से जादा 500 रुपया का घाटा हो रहा है तो कहां से उनके साथ महिला है यह सब केवल एक स्क्रिप्टेट प्रॉपगेंडा चलाया गया है और जो की सिलेक्शन में यह जितने स्क्रिप्टेट प्रॉपगेंडा चलाने की कोशिश की गई अरे आपने तो देखा इस चुनाओं में इतने सब्सक्राइब मेरे को कहा मेरे परिवार को कहा फिर भी हम आशिर वचन के तौर पर हमने चुनाओं लेड़ा तो कहां से आपका देखें सिंपल मैं तो सत्ता में बैठें लोगों से भी पूछना चाहता हूं कि आप बताए प्रोसीजर क्या है पोस्टल का गिंती की क्या प हुई है अगर हुई नहीं हुई जो भी छोड़ी अलग बात या हमारे जो उमीद्वार रहें अगर वो कोई प्वेरी एलेक्शन कमिश्ण को उस समयं पूछ रहते तो उसमें इंकार क्यों किया गया लिकित तोर पर क्योंने दिया गया और अब हम सभी उमीद्वार जो है लिख करके इलेक्शन कमिशन को भेज रहे हैं और हमको तो सीडी भी चाहिए विडियोग्राफी भी देखना है इसे पहले कि मैं अगला सवाल ते इस वीजी के लिए लूँ गूँ मैं एक चीज़ और उसमें जोड़ देना चाहता हूँ इस पार सबसे बड़ा पोस्टल बैल और एक बात इन्वालेट करने का कारण जो हमको संदे है यह है कि पोस्टल की जितने भी काउंटिंग हुई है एज जिन एक्जांपल रागोपुर अगर लेते हैं मेरे छेत्र का लीजेगा जहां हम 37,000 से चुनाओं जीते हैं जहां हम अच्छे से चुनाओं जीते हैं वहां भी पोस्टल में हम जीते हुए हैं लगबग तीन गुनाओं जादा से एक एक्जांपल अगर रूनी सहितपूर कर लिए जीएगा सिता मरी का तो वहां लगबग जो है 15-20,000 वोटों से हारे हैं पचीस हजार से हारे हैं लेकिन वो हारे हुए 15-20,000 छेतरों में भी प पोस्टल में जो मनुज जाजी ने कहा कि जादा तर पढ़े लिखे लोग सिक्षकों का नियुजित सिक्षकों का रहा है जिन मुद्दों के साथ हम समान काम समान वेतन दिलाने की जो बात कही थी हमारे पक्ष में वोट मिले जिसको रध किया जए और ध्यान से आरावाला बख्षा था तो एक जगे का पकड़ाया जैकि रात के अंधेरे में क्या क्या खेल हुआ यह तो आकराण जो है आम लोग डिमांड कर रहे हैं अरे भाईया सुनिये समझ गया है आप आप एक में टेक गवर्नर चुणा उला रहे थे क्या आप ने एक पर बाक्राइब इस गाइडलाइन में क्या लिख रहा है इलक्षिन कमिशन का किसको साटिस्फाइब करता है गवर्नर को के कैंडिडेट को क्या उसीडी दिखाएं क्या ते मीडिया को देदे अने मीडिया को देदे सब देखें ना प्रेशन के सब्सक्राइब प्रेशन करता हूं हमने पहले ही इसका जवाब दे दिया है कि ये जनादेश बदलाव का है और फैसला उनको लेना है कि जनता के फैसले के साथ है कि नहीं प्रेशन के सब्सक्राइब प्रेशन के सब्सक्राइब